एक दिन मैंने बैठे बैठे ऐसे ही सोचा कि काश इन बच्चों की plastic ki nappy होती है, क्योंकि कभी कभी बहुत मेस क्रिएट हो जाता है। And guess what I found. तो आगे मैं रिव्यू करूंगी waterproof nappy का। तो मैंने ये फर्स्ट क्राई से ऑर्डर की थी और ये ब्रांड है babyhug waterproof nappy. तो आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और रिव्यू करेंगे। एक्चुअली मैं बहुत दिनों से इसे यूज़ कर रही हूँ, तो मैंने सोचा आप लोगों के लिए भी इसे शायद ये बेनिफिशियल हो, तो आप लोगों को भी इसे दिखाती हूँ कि ये कैसी है। तो चलो पहले देख लेते हैं इस पर क्या क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो पहले लिखा है soft and comfortable, highly durable, eco friendly. और जैसे मैंने आपको बताया कि babyhug ब्रांड है, ठीक है। फिर क्या लिखा है, बेबी waterproof nappy, nappy है, ओके। फिर उसके बाद ये कौन कौन से साइजेस में अवेलेबल है आप देख सकते हैं। स्मॉल है, मीडियम है, लार्ज है, एक्सेल है। ये मैंने एक्सेल मंगाया था, मुझे लगा कि लार्ज कहीं मेरे बच्चों को बड़ा ना हो, तो आ, हम इंडियन पेरेंट्स होते हैं ना कि बड़ा ही दिलवाओ, बड़ा ही दिलवाओ, तो मैंने अपने बच्चों को एक्सेल साइज़ मंगा दिया। हालांकि ये काफ़ी बड़ा है उनके, तो मतलब एकदम ये साइज़ करेक्ट है जो साइज़ इस पर दे रखा है। अगर आपका बच्चा दो साल का है तो आप लार्ज मंगाइए। मैंने इंडियन मेंटालिटी है इसलिए बड़ा मंगाने के चक्कर में एक्सेल मंगा लिया जो मेरे बच्चों को बड़ा है, ठीक है। ये इसकी साइजेस अवेलेबल है। अब वॉश केयर देख लेते हैं, इस पर वॉश केयर क्या लिखा हुआ है, मैं खोल ही लेती हूँ एक मिनट इसको। आ, पहले तो इस पर, हाँ, तो इस पे लिखा हुआ है do not iron, do not use chlorine, do not tumble dry, ठीक है। Do not iron सबसे बड़ी बात है, ये plastic ki nappy है तो आप आयरन कैसे करोगे, plastic चिपक जाएगी उस पर। मशीन वॉश है थर्टी डिग्री सेल्सियस, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने मशीन वॉश इसको टेम्परेचर काफ़ी हाई था मशीन का, पर इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ये अच्छे मतलब अच्छे से धुल गए थे, ठीक है। अब लिखा babyhug liquid detergent, laundry detergent is recommend for best result. भैया मैं सस्ता वाला यूज़ करती हूँ और <laughs> वो ही मैंने डाला तो अच्छे रिजल्ट हैं, ठीक है। फिर इसके बाद इसको देख लेते हैं कि ये कितने रुपए की आई है, तो इसका प्राइस चेक कर लेते हैं। तो इसका प्राइस है थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज़। ये आप देख सकते हो, इसका three seventy five rupees price है। पर ये थ्री सेवेंटी फाइव की नहीं थी, मैं दिखाऊंगी फर्स्ट क्राई पे कि मुझे ये कितने की पड़ी। मुझे काफ़ी सस्ती पड़ी थी। एक इसमें और भी ब्रांड्स थे पर वो ब्रांड्स मैंने लिए नहीं क्योंकि वो तुझे मुझे मुझे थोड़ा महंगे लग रहे थे, तो फिर मैंने ये babyhug का मुझे सस्ता दिखा तो मैंने इसे ही मंगा लिया। तो ये इस पैक में से तीन निकलती हैं, मतलब ये तीन का सेट है। एक एक ये ब्लू हो गया, एक ये येलो हो गया और एक ये पिंक हो गया। मैंने ये बच्चों के लिए दो सेट मंगाए हैं। देख सकते हैं कि ये plastic है, ठीक है। आप देखोगे ध्यान से तो ये plastic है, तो इससे जो बच्चा पी करता है वो बाहर नहीं आएगा, ठीक है। और अंदर से मैं आपको इसका मटेरियल दिखाती हूँ। अभी मटेरियल है इसका, आप देख सकते हैं। मटेरियल इसका अच्छा है, अंदर से काफ़ी सॉफ्ट है। आप अगर ध्यान से देखेंगे, मैं यूज़ कर रही हूँ इन्हें, मुझे लगभग हो गए छः महीने यूज़ करते करते। अब आपके ऊपर है कि आप यूज़ करना चाहते हो या नहीं, ठीक है। मटेरियल इसका अंदर से सॉफ्ट है, बच्चे को कोई मतलब इससे इरिटेबल क्या बोलते हैं यार, हाँ इरिटेशन नहीं होगी, बच्चा ठीक कंफर्टेबल रहेगा इसके अंदर। इसका बाहर वाला मटेरियल हार्ड है because ये तो plastic है ना, ये तो plastic वाला ही टच देगा, पर जो बच्चे की स्किन को टच करेगा वो ये मटेरियल है और ये बहुत ही सॉफ्ट मटेरियल है। आप सबको पता है कि ट्विंस है मेरे, तो मैंने उन दोनों बच्चों के लिए दो सेट मंगाए हैं, तो आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। मतलब थोड़ा डायपर फ्री टाइम देने के लिए बच्चों को ये यूज़ कर सकते हैं, जो पेरेंट्स चाहते हैं कि बच्चा बाथरूम इधर उधर ना करे, तो ये अच्छी चीज़ है। लीकेज की बात कहूँ तो अगर ये टाइट है बच्चों को, मतलब जैसे मेरे तो ये बहुत ढीली आती है बच्चों को, तो कभी कभार मेरा जो बेटा है वो हैवी वेटर है तो उसका थोड़ा थोड़ा लीक हो जाता है, बट बेटी के लिए ये परफेक्ट है। फिर दूसरी बात आती है कितनी बार होल्ड करता है। अब it's a like under pant, तो ये एक पैंटी की तरह ही है, ये होल्ड क्या करेगा, सिर्फ एक पी को ही होल्ड कर सकता है। हाँ, इसमें ये दिक्कत होती है कि आपको बार बार चेक करना पड़ता है कि बच्चे ने पी तो नहीं कर ली, बच्चे ने पी तो नहीं कर ली, बार बार आपको चेक करना पड़ेगा। पर अगर आप अपने बच्चे को डायपर फ्री टाइम देना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से तो ये ठीक है, आप अपने बच्चों के लिए इसे यूज़ कर सकते हैं। कुछ पेरेंट्स नहीं पहनाते डायपर, उनके लिए भी ये ठीक है कि अगर आप थोड़ा सा बच्चों को थोड़ा सेफ खेलना चाहते हो बच्चों के साथ, तो आप उनके लिए भी ये यूज़ कर सकते हो। मैं यूज़ करती हूँ, मतलब आप चाहे हो तो ख़रीद लो, ना चाहो तो मत खरीदो। मैं कोई स्पॉन्सर, मतलब ये कोई स्पॉन्सर प्रोडक्ट नहीं है कि मैं स्पॉन्सर कर रही हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। मुझे थोड़ा यूज़फुल लगा क्योंकि मैं पूरे दिन बच्चों को डायपर में रखती हूँ, तो फिर मैंने ये ख़रीद लिया। तो ठीक है ये प्रोडक्ट, मतलब आप ले सकते हो, पर ऐसा नहीं है कि पूरा दिन इन्हीं प्रोडक्ट्स में बता। इसके अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि बच्चे को बिल्कुल अंदर हवा नहीं लगती, मतलब बच्चे को अंदर हवा बिल्कुल नहीं लगती, अंदर से पसीना आने लगता है बच्चों को, क्योंकि ये plastic की कवरिंग है तो अंदर एयर पास ही नहीं होती। तो इसलिए आप ये नहीं है कि पूरा दिन आप बच्चों को यही पहनाओगे, तो आप बच्चे को पहना सकते हो बस एक बार के लिए, दो बार के लिए, पूरा दिन नहीं पहना सकते क्योंकि इसमें बिल्कुल एयर पास नहीं होती। मेरे केस में मुझे ये थोड़ी यूज़फुल लगी तो मैंने ये दो सेट बच्चों के लिए मंगाए हैं। आप मंगाना चाहते हैं या नहीं, आप भी देख सकते हैं। तो जैसे मैंने बताया था कि तीन का सेट है और अलग अलग साइजेस में अवेलेबल है। मेरे को ये शायद टू सेवेंटी फाइव के करीब पड़ा था। मैं अभी आपको साइड में इसका लिंक दे दूंगी और उसका प्राइस दे दूंगी। दूसरे ब्रांड्स के भी थे पर वो थोड़े महंगे थे, ये सस्ता वाला था तो मैंने ये इसे मंगा लिया। हाँ, मशीन वॉश भी है और जो हमारी आ, मतलब फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन है उसमें पता नहीं सिक्सटी डिग्री सेल्सियस पे पानी गर्म करता है या कुछ ऐसा करता है, तो उस पे भी ये मतलब अच्छे से धुल धुल जाते हैं। तो आप इसे मशीन वॉश भी कर सकते हैं। तो मेरा ये मेरे मेरे केस में ये यूज़फुल है, तो आप इसे लेना चाहते हैं तो आप इसे ले सकते हैं। तो मेरा आज के लिए बस इतना ही। अगली अगले वीडियो में देखेंगे मैं क्या रिव्यू करती हूँ। चलो ठीक है, नमस्कार, बाय बाय।